नमस्कार आप देखे रें निज्वर इंडिया आपके साथ मैं हूं का जोन नराइन शिरवात करेंगे खबरों की पंजाब के मुखे मंत्री चरण जीत सिंग चिन्नी ने अपनी ही सुरक्षा को लेकर बड़ा बयान दिया राज्य के अधिकारियों को उन्होंने आदेश दिया है कि उनकी सुरक्षा में कटाथी की जाए मुखे मंत्री चन्नी ने कहा है कि उनकी सुरक्षा के लिए इतने सारे लोगों का होना संसाधनों की बरबादी को रिखाता है पंजाब के नागरिकों के साथ रिष्टा जोड़ते हूं उन्हें अपने आपको आम आदमी करा दिया मुखे मंत्री ने कहा कि मेरी जान को किसी भी तरह की खत्रा नहीं है क्योंकि मैं हर पंजाबी का भाई हूँ और एक आम आदमी हूँ पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी ने कहा कि मैं आप सभी के 20 से ही हूँ मुझे अपनी भाईयों से बचाने के लिए एक हजार सुरक्षा कर्मियों की फौज की जुरूरत नहीं है मुख्यमंत्री ने ये बात उस वक्त कही जो वो कपूर धरा के आईके गुजवाल पंजाब टेक्निकल यूनिवरस्टी में अपना संबोधन दे रहे थे उनके इस बयान के बाद वहां मौझूदा सभी लोग चकित रहे गए अपने संबोधन के दुरान मुख्यमंत्री चन्ली ने कहा कि जब उन्हें जानकारी मिली तो वो आश्यदे में पड़ गए उन्होंने बताया थी कारेबार समालने के बाद उनकी सुरक्षा के लिए 1000 सुरक्षा कर्मी तैना थे इस दुरान उन्हें कहा कि सरकारी संसादरों की सरासर बर्बादी है मैं ऐसा नहीं होने दूँगा क्योंकि मेरे अपने पंजाबियों से मेरा क्या नुक्सान होगा मैं भी उनकी तरह एक आम आत्मी हूँ तो पंजाब के मुख्य मंत्री ने सुरक्षा में कटौती मांगी है अपनी संबोधन के दौरान नुने ये बात करके सभी को आशरे चकित कर दिया हात्रस में करीब एक साल पहले हुए बलातकार हुत्यकान ने फिर सुरक्षियों में जगा बना ली है सफा प्रमुक और पूर्व मुख्य मंत्री अखिली श्यादर के बयान बाजी के बाद अभी मार्मी के प्रमुक चंदर श्येकर हात्रस में पिडित परिवार के घर पहुच गए यहाँ पर परिवार से मुलाकात के बाद उन्होंने पिडित परिवार के साथ रात कुजान के बाद कही और कहा कि देखेंगे कि कैसे परिवार संगीनों के डर के साई में रहता है उन्होंने कहा कि पिडित परिवार को अभी लोग लगातार धमक्या दे रही है इनका एक एक पल डर में निकलता है ऐसे में मैं भी यहां एक रात रुख कर देखूंगा कि कैसे इस डर के साथ ही रूख जी रहे हैं मुखे मंत्र योगी आदितनाथ और हाथप्रस डियम पर रिशाना साते विच अंदर शेकर ने कहा कि पिरित परिवार को अब तक नौकरी और मकान नहीं मिला तो ऐसे में क्या मुखे मंत्र ने जूट बोला था या आप जिलाध ध्यक्ष जूट बोल रहे हैं क्यों पिरित परिवार के मदद प्रशासर नहीं कर रहा है और राजसरकार नहीं कर रही है इसके साथ ही उन्होंने पिड़ित परिवार के घर के बाहर पड़े को देखकर कहा कि इसको एकटा कर मैं CM और DM हात्रस को भीट करूँगा आप कुतादे कि हात्रस मामले में 2020 में भी सियासत हुई थी और 2021 में भी सियासत होती हुई नजर आ रही है हाला कि अब यह जो सियासत है वो 2022 का रूप ले रही है क्योंकि 2022 में विधानसवा चुनाव होनी है ऐसे में हर उस पिड़ित के घर सभी तमाम पार्टियों के जो अध्यक्ष हैं जो दल हैं जो कारक करता हैं वो पहुँचते वे नजर आ रही हैं क्योंकि उन्हें अब वोट ऐसा ही इस पूरे मामले में नजर आ रहा है चंदर शेकर को अब पिड़ित परिवार की याद आ रही है बीते एक साल से उन्हें ये नहीं लगा कि पिड़ित परिवार से मुलाकात करनी चाहिए या वहां पहुँचना चाहिए या पर एक रात रुप कर ये देखना हैं कि वोट के लिए राज्यतिक दल कुछ भी करने के लिए तयार हैं और ऐसा ही इन तस्वीरों में नजर आ रहा है भीमार्मी चीफ चंदर शेकर और फररावन हात्रस पहुँचे पिड़ित परिवार से मुलाकात की केंद सरकार और योगिस सरकार पर जम कर निशाना साथ हाते हुए नजर आए तो हात्रस का ही पूरा मामला आपके तादिक हात्रस में 2020 में कथी तौर पर बरातकार और हत्या का जो मामला है वो पूरी तरह से सुर्क्यों में था इस पर खूब राज्यतिक बयान बाजिया भी हुई थी और यहां पर काफी जादा तरह पूर माहौ सवाल भी देखने के लिए मिला था मीडिया की एंट्री तक बैंड कर दी गई थी तो ऐसे में इस पूरे मामले ने बहुत तूल पकना था और समय देश भर का ध्यान अपनी और खीश लिया था ऐसे में लग रहा था कि जल्द से जल्द विटिया को इनसाफ मिलेगा हाला कि जो आरूपी हैं मुख्य आरूपी बनाए गए थी वो जिल में हैं लेकिन अब कर पिडित परिवार का कहना है कि उन्हें कोई मदद नहीं दी जा रही है अब भी वहाँ पर जो सुरक्षा कर्मियों का साया है वो परिवार के आसपास रहता है सिस टीवी कैमरे वहाँ पर ल मुलाकात भी की हैं एक राद वहीं रुके हैं उनका कहना है कि वह देखेंगे कि किस तरह से पिडित परिवार डर के साय में पूरी जिंदगी गुजारने के लिए मजबूर होता हूँ नजर आ रहा है वहीं यहां पर उन्हें यह भी कहा कि जो पूड़े का धेर पड़ा है घर के बाहर वो उन्हें योगी आदेतनाद को भेट करेंगे और वहां के जिलादिकारी को भी भेट करेंगे तो हात्रस का यह पूरा मामला चंदर शेखर और फररावन पिडित परिवार से मुलाकात करने के लिए पहुचे हैं लिकिनी मुलाकात ऐसे समय में हो रही है जब सिवराम से बैठे हुए थे उन्हें कोई दुख दर्द नहीं हो रहा था पिडितों को लेकर लेकिन अब अचानक पिडितों को लेकर उनकी दयार ब्रस्टी को जादा ही सामने आ रही है जी मैं बता दूँ आपको कि आज कल की रात जो है वो सामको साथ बजे का जलादिकारी को पता हुआ था कि पीडिता के घर पहुचेंगे चंद्र चेखर रावर और रात को वहीं इस्टे करेंगे उन्होंने वहाँ इस्टे किया है रात का और दूसरी तरफ जो घर के बाद गंद्धगी जो थी उसको लेकर प्रिताथन से एक वो किया था कि जल जल गंद्धगी को अचाई जा जा या वहीं प्रताथन ने रावर की बात को देखते हुए तक्ताल वहाँ से सुवह ही गंद्धगी को बिल्कुल एक तरीके दर साफ करा दिया है और वहां की तरक थी उसे बनाने का कार चल रहा है और अभी भी बिटिया के गाउं में ही मुझे बिलकुल दिपेश जो रावन यहां पहुंचे हैं उन्होंने क्या पेडित परिवार्स मुलाकात की है और जब उन्होंने कहा कि वो पूरी रात यहीं गुजारना चाहते हैं तो जिस तरह कि अभी तक सुबह वी कॉरी बास सामने नहीं आपाई है क्योंकि सुबह अभी तक बर्दन नहीं मिल पाया लेकिन अभी जो जैसा कि आपने पूछा है मैं बताऊं को के ना वधर वहीं पिडिस्का के घर में ही रात को रुक हैं और रात को रुकने के बाद सुबह अभी ज लगो पूरा काम हाथ चल रहा है जंदगी रहताने का उसके बाद में यहां से निकल कर हासरा स्कलेक्टेड डीम जलाजिकारी को देंगे वो क्या पन मिल्कुल यहां पर हम देख रहे हैं कि राज़री के बहुत कूब हो रही है दिपेश इस पूरे मामले में लेकिन सवाल यह उड़ता है कि जो चंदर शेकर रावन है वो जो आरोप लगा रहे हैं कि पिडित परिवार को अब तक ना तो मकान मिल पाया है और ना ही नौकरी हलाकि एक साल पहले यह बादा दावा किया गया था तो कहां अटकले लग रही है आखिर क्यों ऐसा हो रहा है कहीं जरादिकारी तो इसमें बीच में नहीं है यह मैं बता दू इस तरीके की जो बात आए तल जो रावर ने कहीं है कि प्रसासर ने जो मांग गई थी के अभी तक उस केस में लगातार तारीके पड़ गई है को उसमें चल रहा है लेकिन अभी तक जो है कोई भी प्रशाशन की तरफ से कह लो या सरकार की तरफ से कह लो पिडित परिवार को ना ही नोबली दी गई है और ना ही आवास दिया गए है आसपास के जो लोग है गाउं के उनकी और से क्या कुछ कहा जा रहा है क्योंकि दिपे जिस सरह से आप भी फिल्ट पर गए थे और हम भी गए थे इसको लेकर लगातार ये कहा जा रहा था कि वह किस बात की गुत्ती है जो सुलश्टी हुई नजर नहीं आ रही है आफित किस तरह का महौल है इस गाउं में माहौल मैं बता दू, माहौल बिल्कुल एक तरीके से बिल्कुल फाफ है गाउं में, किसी भी मीडिया कर्मी से गाउं के लोग बात नहीं करना चाते हैं, आरोपी परिवार के लोग बात नहीं करना चाते हैं, अगर आपको परिवार से बात करने के लिए जाना पड़े, तो पर दिपेश का लगता है जिस तरह से यहां पर रावन पहुंचे है आने वाले दिनों में इस पूरे मामले में और राजनीती हो सकती है क्योंकि अब रावर ने यहां पहुंचकर राजनीती की उंकार तो भर दी है जी बिल्कुल कहीं करेकेज पर जो देखने को मिलावा हजारों की संख्या में भी मार्मी के कारेकरता पोँचे हैं और रावर ना कुछी देर में पोँचेंगे और तिराज़िकारी को ग्यापन देंगे राजनीतिक तूल पकड़ने का तुबारा हो सकता है कहीं न कहीं कहीं तुबारा से इसमें राजनीति होने लग जाए क्योंकि 2022 का सुना भी यूपी में शान पर आई चुगा है उसे भी देखा जा रहा है इसी मामले से चले ठीक है बहुत शुक्रिया अतमाम जानकारी पहुंचाने के लिए तो वहां थ्रस पहुंचे विमार्मी चीफ चंदुशेखर और फर रामन और वहां पहुंचकर उन्होंने पिडित परिवार के साथ पूरी राद गुजारी उनका कहना है कि उन्हें देखना है कि किस तर उन्हें को एंटि लेनी होती है तो पहले परमीशन लेनी होती है हाला कि अगर मीडिया कर्मी भी वहां पहुंचने की कोशिश करते हैं तो उनको भी परमीशन लेनी पड़ती है तो अंदाजा अप लगा सकते हैं कि माहल अभी बुलगड़ी का ठीक नहीं है देरादून में कॉंगर्स प्रदेश अध्याश गणेश गोधियान ने दावा किया है कि उत्राकन की राज़नीती में अगले 15 दिनों में कुछ बड़ा हो सकता है गोधियान ने कहा है कि BJP की कई नेता कॉंगर्स के समपर्क में हैं लेकिन यह ज़रूरी नहीं है कि हम सब को कॉंगर्स में शामिल करें हम अपनी पार्टी की नेताओं का हित देख कर ही आगे कि रनीती तिया करेंगे क्योंकि हमारे पार्टी की निता पांस साल से बीजोपी के खलाब काम कर रही है और स्थानिय जनता के सुख दुख में श्रामिल है ऐसे में उनका हित प्रभावित ना हो इस बात का विशेश ध्यान रखा जाएगा गणिश कोधियान ने कहा है कि अगले 15 दिन में कुछ बड़ा हो सकता है उनके इस बयान से साफ हो गया है कि कॉंग्रेस अपनी रणीति के तहत बीजोपी के कई नेताओं को पार्टी में श्रामिल करने के तयारियों में जुटी हुई है तो देरादून में कॉंग्रेस अरणीति में राजनीतिक में हल्चल लगातार दिखाई दे रही है दरसल यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि जल्द ही कुछ बीजोपी के जो नेता है वो कॉंग्रेस में शामिल हो सकते हैं उनका साफ़तोर पर कहना है कि हम हर किसी को शामिल नहीं कर सकते पार्टी पदादिकारी बेटर करेंगे उसके बाद ही निर्न लिया जाएगा कि किसको शामिल करना है किसको सामिल नहीं करना है ऐसे में तमाम बाते हो रही हैं हो सकता है कि आगे के रनीती कॉंग्रेस ने पूरी तरह से तयार कर ली हो नेताओं का हीत देखकर ही रनीती पूरी तरह से तैग की जाएगी क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा है कि पिछले 5 सालों से लगातार कॉंग्रेस जो है वो जनता के ब ज़िए जब नहीं है कि हम सब पूर्ट को पूर्ट के जो ऐसे खारी करता हैं ऐसे प्रदादी कारी हैं जो पिछले पांग सालों से बारते जंता पाट्टी के एकलाफ और उस छेत्र की जंता के शोक और गुप में हमें साथ पांग साल तक उनके साथ खड़े देए तो उनके हितों को भी देखा जाएगा उनके हितों के साथ की समझता नहीं किया रहे हैं अगर कहीं पर ऐसी आवज सकता है तो हमारे संपर्ट में हो प्रिश्चेत रुप में इस 15 दिन के बाद आपको कुछ नया देखे दूँगे और इसी कबर पर जादा जानकारी के लिए उत्राखान बियोरो चीफ सुभाष कॉड हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं सुभाष आखिर कॉंग्रेस के रनीती क्या है देख कर तो ऐसा लग रहा है कि मानो कॉंग्रेस ये ठान कर बैठ गई है कि 2022 में उफटै करने वाली है लेकिन ये बात कहीं जा सकती है कि पिछले लंबे समय सजब से गणेश गोद्याल को चक्ष बनाया गया उसके बाद से ही वो इस तरीके की बाते कर रहे हैं पॉंगेश कहीं नगे 2022 के चिनाव में मज़्टूब अगर गणेश गोद्याल की बात की जाए तो जमीनी स्तर पर इनकी पकड़ कैसी है जनता में ये कैसी छवी रखते हैं सभाश मेरी आवास मिल रही है आपको जी पिलकुल आवास मिल पा रही है सभाश जो गणेश गोद्याल है ये जनता के बीश कितनी पकड़ रखते हैं और किस तरह की छवी रखते हैं जी बिलकुल गणेश गोद्याल की सभी कहें तो काफी शांस वभाव के माने जाते हैं क्योंकि शिरी नगर विधान सभा जो मुख्य सीट है ये इनकी लगातार पसंदीदार सीट रही है और यहीं से वो लगातार चुनाव चीथते भी आए हालकि राट समुदाए कि वो नेज़ा कहें जाते हैं लेकि बड़ी चुनावती ये है कि अपके बल शिरी नगर विध कि अपके बल शिरी नगर विधान सभा तक पहुंचाने के जिम्यदारी से उतके बाते हैं लेकिन देखना होगा कि इस नई जिम्यदारी को कितने पपू भी वो निखाते हैं और इसका परणाम 2022 के सुनाओंगा कितना मिल बाता है कॉंग्रेस को ये भी देखना होगा लेकि बड़ी सुनोती ये है कि जहां कॉंग्रेस गणेस बोदियाल पर भरोसा जातारी है हरी स्लावत पर भरोसा जातारी है तो में दूसरी तरफ जो पूर में नेता अच्यक्ष नहीं है और नेता प्रति परितम ती उनकी घटबाजी कहीं नजर आ रही है क्योंकि जिस तरीके स कॉंग्रेस में ये कहा जा सकता है कि बोड़ गतोर में कॉंग्रेस पूरी तरीके से चलती भी नजर आती हैं क्या कुछ ऐसे जानकारिय सुभार्ष की इन नामों पर चर्चा हो रही है या ये नाम शामिल हो सकते हैं अभी तक नाम उन्होंने साथ नहीं किये हैं लेकिन जैसिक मैंने पहले बताया जब से बहुत है तब से लगातार वो बाते ये जरूर कर रहे हैं कि भाजपा के कुछ पड़े नेता वापस पार्टी में आ सकते हैं पार्टी में उनको शामिल कर सकते हैं चाहे वो बागी न अभी तक नाराज विधायत भी हो सकते हैं लेकिन ये अभी आप कहना ठीक नहीं होगा कि आखिरकारों नेता को अलकि कॉंग्रेस ने 15 दिन का समय दिया है कि 15 दिनके भी तर्मून चेहरों को अपनी पार्टी में शामिल करेंगे अब देगना होगा कि उन चेहरों से कितना फाइदा कॉंग्रेस को बिल्कु सबाश और इंतिजार रहेगा कि कॉंग्रेस इस तरह से फेर बदल कर किस तरह के रणीती अपना आती है फिलाल के लिए बहुत शुक्त रहे शुबास तमाम जानकारी पहुंच आने के लिए तो गणेश गोदियार यहां पर पूरी तरह स से कॉंग्रेस नजर आ रहे हैं साथे साथ उनका कहना है कि 2022 में फतह कॉंग्रेस की होगी इसके लावा बीजूपी के कई बड़े नेता हैं जो 15 से 20 दिन में कॉंग्रेस में श्रामिल हो सकते हैं भारत में कोरोना एक्टिव केस खटकर करीब 3 लाख हो गए हैं स्वास्त मंत्राले की ओर से शुक्रवार सुभार जारी किये गए आंकडों के निसार पिछले 24 गंटों में 31,000 से जादा नए कोरोना केसे सामनी आए और 318 कोरोना संक्रिम्तों की जान चली गई वहीं 24 गंटे में 32,000 से जादा लोग कोरोना से ठीक होए हैं यानि कि 1000 से जादा आक्टिव केस कम हो गए हैं देश में सबसे जादा कोरोना मामले कीरल में सामनी आ रहे हैं केरल में कल कोविट के 19,000 से जादा नए मामने सामने आने के साथी कोरोना वारे से संक्रिम्त लोगों की कुल संक्या बढ़कर 45,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, अलग 3,28,48,000 लोग ठीक हुए हैं। देश में कोरोना एक्टिव केस के संक्या करीब अं 3,00,000 हैं। पुल 3,62,00 लोग अभी कोरोना वारिस संक्रिमित हैं जिनका एलाज भी लगातार जारी है। तो कोरोना एक्टिव केस घटकर 3,00,000 से कम हो गए हैं। दूसरे दिन भी 30,000 से ज़ादा मामले सामने आए हैं। स्टेशन और स्टीपी प्लांट निर्मान का कारे भी होगा। स्टीपी मिल चुकी है। जिसमें जोमन सरकार की KFW संस्था और भारत सरकार के बीश लोन एक्रिमेंट के हस्ताक्षित हो चुके हैं। जो शहर और कुछ ग्रामिन चेतर को मिला के है। सिवरेज योजना बहुत पहले से प्रस्तावी थी और अने को बार इसके बारे में मैं अधिकारे से बात्चीत भी कर चुका हूँ। और लगातार इनका नुस्रमण करने के बाद आज मैं मुझे खुशी है इस बात की कि KFW के अंत्रगत ये रिशिकेस नगर की और ग्रामिन चेतर की जो ये सिवरे योजना है इसकी लागत आज की तारिक में 462 क्रोड और 93 लाख रुपया है। और इसकी जो पुल लंबाई है वो 180 किलोमेटर है जिसमें आपका नगर निगम चेतर जिसमें आपका गुमाने वाला खदरी और शांपूर इन ग्रामिन चेतरों को भी इसमें जोड़ा जाना है। और मुझे खुशी इस बात की है कि 30 आने वाले सालों के लिए इसका जो है लिजाईनी की गई है। आज की तारिक में इसमें 1,35,933 की जनसंक्या को कवर कर रही है। और आने वाले टैम पे जब ये 30 वर्षों बाद एक अनुमानित जो हमारा जनसंक्या उस समय 2,20,000 और 379 होगी। और इसमें खदरी में एक STP प्लान लगेगा। और सिवरिस पंपिंग इस्टेशन एक आस्ता बत पे आने कावास विकास में बनना है। चमोली में विपल कोटी के हाथ काओं में CADC और प्रशासन की टीम ने पुलिस बल के साथ परिजनों प्रभावितों के भवनों की दोहस्ते करण की कारवाई शुरू करती हैं जिसके बाद विरोध कर रहे हैं। प्रशासन की तरफ से कारवाई रोकी नहीं गई। प्रवन्दन की तरफ से किसी वी तरह का बयान इस मामने में अभी तक सामने नहीं आया। मुई ग्रामपदान होट राजेन भट वालों का कहना है कि ग्रामिन कंपनी के निर्मान कार्यों में हमेशा सयूग देती रही है और विकास के साथ खड़ी रहेगी। गाउं के नब्य प्रतिशत परिवारों ने विस्थापन कर लिया है। तो चमुली की तस्वीरिया आप देख रहे हैं जन प्रतुद्धियों को कस्टडी मिलिया गया है घरों को तूटता देख रोते विलखते ग्रामिन नजर आए हैं। अजर वहां फेंग जाए अब मेरे सामान कुछ नहीं कुछ नहीं मिला मेरे को एक बक्सा भेज रखा एक तिन चैट में जिसमें मेरे ताला लगाया था ओटाला तोड़के मेरे अपना खर्चा रखा था उसमें तीस अजार रुपी रखे थे बैंक से बार बार कौन जा रह तीस अजार रखे थे उसमें कि खर्चा होते रहेगा बैठाओं घर में और उन्होंने वो पैसे भी नहीं उसमें वो पैसा नहीं बक्सा में पसासन के द्वारे मेरे साथ बड़े दुर्भ्यागे को तरीके से मेरे को घषिटा गया मेरी मिशेश को भी पौँपकर के हाथ अपनी दादी की तित नहीं कर पाया अंदर सारे पसाचन के लोग और यह लेवर उन्होंने ऐसे बेजिये जूते में जो मैं नहीं कर पाया और मुझे उसका बड़ा दुख है जो हमारे उसमें संस्कारों में है कि सरात पक्षाते तो तित करना बहुत जलूरी होता है वो मै स्टापन नहीं कर पाया इंहोंने स्वच्शिक बिस्थापन उमको बताया खिए जद्फन कर रहे हो तो हम लोग हमारी स्वच्छा तो नहीं थी जाने कुण की और फिर इन्होंने जो टाआम और सभी ने जेगे उसके बाद जो भी बारत होगी उसके बाद हो 통 लेकिन उससे पहले ही हमको इस घटना से गुजरना पड़ा है अमारे मकानों को ध्वस्त कर दिया गया हम को बांद के चमुली वह उसमें ठाने में ले ले गई ठाने से हमें बंद कर आ गया अरा मारे मकान सामान सोना चांदी पैसे सब पता नहीं कहा है क्या है हम नहीं जानते मैं पुराने कपड़े से फटे कपड़ों से यहां गोपेशवर आई हूं के लिए मेरा एक बक्स रमी रम भरे है मेरे को एक बक्स रम है और तीन लाके जेवर हैं और दो लाके इस रखे थे मेरे अंदर लड़के की साधी करने के लिए लड़के को भी पत्र दे रहा कि कबरों में ताहिया बने रहें न्यूस वर्ल इंडिया के साथ